आज की वीडियो में जो है आज यहाँ पे जो है Mi 11X, Poco F3 और Redmi K40 के लिए MIUI Guffy Edition 14.0.7 का कंप्लीट रिव्यू करूंगा और इंस्टॉलेशन भी समझाऊंगा। हालांकि कुछ दिन पहले भी MIUI Guffy का सेम वर्जन का रिव्यू किया था, उससे थोड़ा सा अलग आपको मिलता, उसका कंट्रोल सेंटर भी काफ़ी अलग सा मिलता था, इसका थोड़ा अलग है। यहाँ पे पहले जो है रोम फ्लश करने के बाद प्ले स्टोर के लिए बेसिक जो गूगल सर्विसेज है उसको इनेबल करना पड़ता था, अब ऐसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसके अंदर में। तो ये कुछ चेंजेस भी आपको यहाँ पे मिलते हैं और लेकिन दोनों ही आपको चाइनीज़ बेस्ड रोम मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्या कुछ यहाँ पे बाकी हमें मिलता है। सबसे पहले माई डिवाइस में हम चलते हैं तो यहाँ पे MIUI Guffy Edition 14.0.7 मिल जाता है। बाकी इनके सपोर्ट ग्रुप वॉलपेपर ये सब मिल जाएगा। एंड यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन 13 है, सिक्योरिटी पैच जून 2023 का ही है। कर्नल भी पर्फ वाला देखने को यहाँ पे हमें मिल जाता है। बाकी यहाँ पे ऐप बोल्ट कुछ इस तरीके का, और ये एडिट पे इसके यानी कि विजेट्स पे जाओगे तो आपको चाइनीज़ वाले विजेट्स जो हैं मिल जाएंगे। होम स्क्रीन पे भी सेम ही रहने वाला है। और सुपर आइकन बिल्कुल अनलॉक्ड मिल जाते हैं इसके अंदर, पेड वाले भी, तो आप आराम से फ्री में यूज़ कर पाओगे। तो ये जो पेड वाले हैं इनका भी फ्री में आप यूज़ कर पाओगे। वहीं इसके अंदर जो फोल्डर एडिट दिया गया है इसमें भी आपको काफ़ी साइज़ मिल जाता है। आप देखोगे तो इस तरीके का जो है आपको साइज़ इसके अंदर दिया गया है। तो ये सब भी साइज़ यहाँ पे मिलने वाला है। कंट्रोल सेंटर यहाँ पे कुछ इस तरीके का मिल रहा है, बट पुराना आपको एक बार स्क्रीनशॉट दिखा दूँ तो वो थोड़ा सा अलग था और काफ़ी अच्छा था। अभी यहाँ पे बिल्कुल नॉर्मल ही आपको देखने को मिल रहा है। तो कुछ इस तरीके का भी फिलहाल यहाँ पे है, ज़्यादा कुछ इसके अंदर और है नहीं, जो था आपका यहाँ पे सामने ही पूरा मिल जाता है। सारे ऑप्शंस काम करे और स्मूथ है बिल्कुल। एम इसके अंदर जो वॉल्यूम पैनल है यहाँ पे ये भी थोड़ा चेंज हो गया। फोर पैनल कुछ इस तरीके मिलता, पहले थोड़ा अलग हुआ करता था। पावर मेन्यू पहले थ्री पैनल वाला मिलता था, अभी यहाँ पे कुछ इस तरीके का, इसमें भी रिस्टार्ट फास्ट बूट आपको मोड मिल जाएगा। ऐप ओपनिंग एनिमेशन लेकिन अच्छा मिल जाता है इसको लेकर के, हालांकि ऐसे कोई दिक्कत है नहीं। एनिमेशन आपको फुल ऐप ओपनिंग एनिमेशन मिलता है और स्मूथ रहेगा, इसको लेकर के कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। और रिसेंट भी काफ़ी स्मूथ रहता है। और यहाँ पे अगर हम बात करें रिसेंट भी वैसे आई स्टाइल में भी आप इनेबल कर पाओगे, इसके अंदर सेटिंग्स में दिया है। अगर रैम की बात करें तो टू पॉइंट जो है सिक्स जी बी तक फ्री मिल रहा है सिक्स जी बी वेरिएंट के अंदर में। और अब कॉलिंग की बात करें तो यहाँ पे कैरियर वीडियो कॉल बिल्कुल वर्किंग है, वाईफाई कॉलिंग आपका वर्किंग रहेगा। और जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर है ये भी जो है अच्छे तरीके से काम कर रहा है। कॉल रिकॉर्डिंग ये भी जो है अच्छे तरीके से वर्किंग मिल जाता है। और ब्लूटूथ डिवाइस हमारा मीडिया कॉलिंग दोनों के अंदर अच्छे तरीके से यहाँ पे काम करता है, कॉलिंग में दिक्कत नहीं है। बाकी कैमरा MIUI Leica वाला दिया गया जिसमें आप फोर के सिक्सटी एफ एस तक आराम से वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। मोर के अंदर भी बाकी का ऑप्शन आप आराम से यूज़ कर पाओगे। एंड यहाँ पे जी कैम यूज़ करना होगा तो मैनुअली आप इंस्टॉल कर लेना, जी कैम भी हमारा अच्छे तरीके से इसके अंदर काम कर, बट प्री इंस्टॉल लाइका कैमरा मिल जाता है। और गूगल कीबोर्ड भी प्री इंस्टॉल इसके अंदर दिया गया है। बाकी आपका गूगल फोटो की अगर बात करें तो अनलिमिटेड स्टोर सॉरी गूगल फोटो या ये जो हमारी गैलरी जो दी गई है, सॉरी जो गैलरी दिया गया बिल्कुल लेटेस्ट वाली मिल जाती है MIUI गैलरी, तो सारे फीचर आपको यहाँ पे लेटेस्ट मिल जाएंगे। एंड प्ले स्टोर की बात करें तो प्ले स्टोर बिल्कुल सर्टिफाइड है, जो सेफ्टी नेट इसके अंदर बाय डिफॉल्ट बिल्कुल पास आता है, तो बैंकिंग ऐप आराम से विदाउट रूट भी यूज़ कर पाओगे। और यहाँ पे अगर बात करते हैं हम इसके वाइड वन एल वन के बारे में तो उसका सपोर्ट मिल जाता है वाइड वन एल वन का। और यहाँ पे ओके गूगल का ज़रूर बग मुझे यहाँ पे मिला, ओके गूगल काम नहीं कर रहा है, बट हाँ गूगल फोटो की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे अनलिमिटेड स्टोरेज आपको मिल जाएगा, इसको लेकर के कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं है, अनलिमिटेड स्टोरेज का सपोर्ट मिल जाता है। और स्क्रीनशॉट अगर कैप्चर करते हो तो फिर आपको डिवाइस जो फ्रेम है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि पहले भी देखने को मिल जाता था। ये चीज़ें जो है अवेलेबल हैं अभी भी इसके अंदर में, तो ये आप यहाँ पे डिवाइस फ्रेम को ऐड कर पाओगे अपने स्क्रीनशॉट के अंदर में। तो ये चीज़ें भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। अब अगर बात करें टूल्स की तो यहाँ पे हमें जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग मिल जाता है, जिसमें आप यहाँ पे 90 एफ पी एस तक स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर पाओगे और जो यहाँ पे क्वालिटी है वो हंड्रेड एम बी पी एस तक की देखने को मिल जाती थी। ये चीज़ें जो है हमें यहाँ पे मिलने वाली हैं। और वहीं अगर हम बात करें इंटूटू स्कोर की तो eight lakh ninety seven thousand five hundred sixty two मिला है। और सभी जो है स्कोर यहाँ पे जो टेस्ट किए सभी परफॉर्मेंस पे ही टेस्ट किए, परफॉर्मेंस ऑन था। और अगर बात करें सी पी यू थ्रोलेट के बारे में तो 87% मिला है और इसका जो जिप स्कोर है मैक्स पे 2,30,000 है, एवरेज स्कोर में 2,14,000 देखने को मिला है हमें यहाँ पे। और गीकबेंच स्कोर सिंगल पे 1305 है, वहीं मल्टी के अंदर में 3407 देखने को हमें इसके अंदर मिला है। तो कुछ इस तरीके का जो है ये मिल जाता है। अब बात करें यहाँ पे सेटिंग्स के बारे में तो कनेक्शन सेटिंग में कास्ट है, नियर बाई शेयर भी इसके अंदर मिल जाता है जो कि पहले नहीं था पिछले में। और वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन की अगर बात करें तो वॉलपेपर भी इसके अंदर ऐड किए गए हैं, तो पहले के मुकाबले पहले ये ऊपर वाले जो है मिला करते थे, बट अभी इसके अंदर और भी काफ़ी वॉलपेपर ऐड किए गए हैं। तो ये कुछ यहाँ पे गर्ल्स के मिल जाएंगे, बॉयज़ के मिल जाएंगे, तो अलग अलग यहाँ पे जो है वॉलपेपर आपको देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पे अलग अलग सेक्शन बना हुआ है। तो अभी पहले के मुकाबले तो अगर आप देखोगे तो ज़रूर यहाँ पे वॉलपेपर भी अभी इसके अंदर देखने को काफ़ी मिल जाते हैं। थीम में आप इंपोर्ट आराम से यहाँ पे कर पाओगे। बाकी जो थीम स्टोर है इसका इंग्लिश में देखने को मिल जाता है, तो theme store sorry theme store जो है चाइनीज़ में देखने को मिलेगा, इंग्लिश में नहीं है। एंड यहाँ पे आपका जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है इसके अंदर ये बिल्कुल काम कर रहा है, लेकिन आप थीम स्टोर से कोई भी एओडी के जो एओडी है वो डाउनलोड नहीं कर पाओगे, इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं मिलता। बट जो इसके साथ मिल रहे हैं यहाँ पे वो आप आराम से यूज़ कर पाओगे, कोई दिक्कत इसमें आपको नहीं मिलता है। बाकी फिर रेस्ट टू बैक है, डबल टैप टू बैक, ये सब काम कर रहे हैं। एंड चार्जिंग एनिमेशन 3 मिल जाएंगे जैसे नॉर्मल रहते हैं वो सब रहेगा। डिस्प्ले के अंदर एंटी फ्लिकर मोड दिया गया है जो कि आपका काम कर रहा है। और यहाँ पे रीडिंग मोड है, कलर स्कीम है, रिफ्रेश रेट के लिए दिया गया है तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट है। और कस्टम भी है, 1 हर्ट्स आपका 60 हर्ट्स, 120 हर्ट्स, 1 हर्ट्स पे सभी ऐप पे जो है आपका 120 हर्ट्स फोर्स्ड इनेबल कर देता है। तो ये इस तरीके का जो है यहाँ पे रहने वाला। तो आप यहाँ से जो है अपने आप सेलेक्ट कर लेना या फिर आप यहाँ से डायरेक्ट इसको कस्टम जो नॉर्मल ऑटोमेटिक है वो आप कर सकते हो। एआई के भी ऑप्शंस ऑलमोस्ट सारे आप मिल जाते हैं यहाँ पे। एंड फिर नीचे आपको max screen for more extra dim मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपका ये एक्स्ट्रा डिम है, डीपीआई भी है और टेक्स्ट भी, टेक्स्ट जो साइज है यहाँ पे मिलता है। बाकी फ़ॉन्ट आपको इसके अंदर बाय डिफॉल्ट एक कस्टम फ़ॉन्ट अप्लाई मिल जाता है जो कि पिछले में भी था, तो ये चीज़ रहेगा। बाकी साउंड एंड टच में जाते हो तो फिर यहाँ पे नीचे आपको जो है साउंड के ऑप्शंस मिल जाएंगे। साउंड इफेक्ट बिल्कुल वर्किंग है, इसको लेके कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। या टच का मिल जाता है जिसमें हैप्टिक फीडबैक हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है, तो हैप्टिक फीडबैक को लेके कोई दिक्कत नहीं। नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर में नॉर्मली आपको यहाँ पे स्टेटस बार के लिए मिल जाएगा। कनेक्शन स्पीड हाइड नॉच दिया गया जो कि परफेक्ट हाइड नॉच आपका काम कर रहा है, तो कोई दिक्कत इसमें भी नहीं है। एंड होम स्क्रीन में जाते हो तो यहाँ पे फिर आपको सिस्टम नेविगेशन ऊपर मिल जाएगा जिसमें आप बटन या जेस्चर को यूज़ कर पाओगे। और कुछ इस तरीके का आपका बटन का भी यहाँ पे आइकन स्टाइल नॉर्मल देखने को अभी फिलहाल इसके अंदर मिल रहा है और अच्छे तरीके से काम कर रहा है ऐसे। और इसमें भी आपको कस्टम कस्टमाइजेशन वाला ही यहाँ पे लॉन्चर दिया गया, देखोगे तो काफ़ी कुछ है। और आइकन के अंदर भी यहाँ पे आइकन का भी कस्टमाइज़ कर दिया गया है, तो यहाँ पे भी आप जो है आइकन आपके होम स्क्रीन पे मिलती है सब डेस्कटॉप स्टॉक कर लेना, स्टॉक पे कर देना ताकि टाइटल सभी के देखने को मिले, नहीं तो हाइड रहता है। तो ये सब भी आपको कस्टमाइज़ करने को मिलेगा। और यहाँ पे तो देख ही सकते हो स्क्रॉलिंग के लिए मिल जाएगा, डबल टैप पे क्या ओपन होना चाहिए, फिर स्वाइप अप पे, ये सब भी आप शॉर्टकट्स लगा पाओगे। अरेंज आइटम इन रिसेंट है जिसमें आपको यहाँ पे स्टाइल मिल जाता है रिसेंट का कि किस तरीके का होना चाहिए, आयुष वाला, इस ओल्ड स्कूल वाले भी दिए गए हैं। तो पूरा आपको यहाँ पे कस्टमाइजेशन इसके लॉन्चर में मिल जाएगा। बाकी पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पे हमारा फिंगरप्रिंट फेस अनलॉक काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और प्राइवेसी में चल के इंक्रिप्शन आपको दिखा दूँ तो ये रोम उसे बाय डिफॉल्ट आपको डिक्रिप्टेड देखने को मिलती है, बाय डिफॉल्ट डिक्रिप्टेड आती है रोम। एंड फिर आता है यहाँ पे हमारा बैटरी का सेक्शन, तो बैटरी का भी यहाँ पे कुछ इस तरीके का लेटेस्ट दिया गया है। अगर बैटरी बैकअप की बात करूँ तो यहाँ पे मुझे थोड़ी ठीक ठाक सी बैटरी लगी है, बिल्कुल तगड़ी तो मैं नहीं कहूँगा। और चार्जिंग की बात करें तो 61% जो है चार्ज होने में करीब वन आवर सेवनटीन मिनट का टाइम इसके अंदर लगा है। ओरिजिनल चार्जर से चार्ज किया हूँ। वहीं बैटरी ड्रेन की अगर बात करें तो 61% नाइट में था और वहीं मॉर्निंग में 56%, यानी कि 5% का जो नाइट में ड्रेन है वो मुझे इसके अंदर देखने को यहाँ पे मिला हुआ था। बैटरी बैकअप जैसे कि बताया ठीक ठाक रहेगी। ऐप्स के अंदर डुअल ऐप ऐप लोग काम कर रहा है। और यहाँ पे नीचे फिर एडिशनल सेटिंग्स है जिसमें आपको लैंग्वेज के अंदर में जो लैंग्वेज इसके अंदर दिया गया वो पूरा आपको यहाँ पे ग्लोबल मिलेगा। और यहाँ पे जो आपका रीजन है वो यहाँ पे चाइना सेलेक्ट रहता है, तो आप अपने हिसाब से सिंपली अपनी कंट्री का यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना, इंडिया जैसे कि मैं, तो इस तरीके से चेंज कर लेना, चेंज हो जाता है। बाकी फिर क्विक बॉल है, क्लियर स्पीकर है, फ्लोटिंग विंडो है, जो कि सभी लेटेस्ट ही हैं यहाँ पे, आप इनका यूज अच्छे से कर पाओगे। मेमोरी एक्सटेंशन भी है, लाइट मोड भी है, सेकंड स्पेस भी है, ये सब रहेगा। वीडियो टूल बॉक्स भी था उसे। एंड फिर बाहर में स्क्रीन टाइम मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें रहेंगी। और जैसे कि आपको बताया कि पहले वाले में यहाँ पे आकर के गूगल बेसिक अकाउंट जो है सर्विसेज जो है इनेबल करना पड़ता था रोम फ्लैश करने के बाद, बट अभी ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे इंस्टॉलेशन आपको समझा दूँ तो आप तो रोम डाउनलोड कर लेना, एफ डब्ल्यू अपने रीजन के हिसाब से कर लेना ताकि आपका फाइव जी वर्किंग रहे। डिस्क्रिप्शन पे एफ डब्ल्यू रीजनल के हिसाब से दे दूंगा तो कर लेना ताकि काम करे, फाइव जी वर्किंग वैसे इसके अंदर।
एंड सिंपली आपको अपने फ़ोन को ऑफ करना है या फिर डायरेक्ट रिबूट टू रिकवरी कर सकते हो किसी कस्टम रोम पे हो तो, या फ़ोन ऑफ करना, उसके बाद वॉल्यूम अप एंड पावर बटन को होल्ड करके थोड़ी देर रखना, जैसे ही फ़ोन आपका लोगो है छोड़ देना, रिकवरी पे आप बूट कर जाओगे। और कोशिश करना ऑफिशियल जो ऑरेंज फॉक्स रिकवरी है वही यूज़ करना, मैं भी यही यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद चल के यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली एफ डब्ल्यू जो है सबसे पहले फ्लश करना है और एफ डब्ल्यू फ्लश करने के बाद में यहाँ पे जो है आपका MIUI जो यहाँ पे गुफी एडिशन रोम है इसको सिंपली फ्लश करना और यहाँ पे रीफ्लश ऑरेंज फॉक्स कर देना, यानी कि रोम फ्लश करने के बाद या फिर चाहो तो आप अपना रिकवरी फ्लश कर लेना या यहीं पे डायरेक्ट इस तरीके से सेलेक्ट करके सिंपली इसको फ्लश कर देना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना और जब फ्लश कर दो उसके बाद रिबूट टू रिकवरी करना है ऑरेंज फॉक्स, यानी कि रिकवरी फ्लश करने के बाद में आपको रिबूट टू रिकवरी करना है। जैसे ही फ़ोन आपका बूट होकर के वापस रिकवरी पे आ जाए तो उसके बाद आपको अपने वाइप के अंदर जाना होगा। और एक चीज़ आपको ध्यान रखना होगा, अगर आप किसी डिक्रिप्टेड रोम से आ रहे हो ऑलरेडी तो फिर यहाँ पे सिंपली ये जो है ये आपको मेटा डेटा और डॉल्बिक और डेटा ये जो है वाइप करना है और सिंपली आपको रिबूट कर देना है इस तरीके से, अगर आप किसी डिक्रिप्टेड से आ रहे हो। बट अगर आप किसी इंक्रिप्टेड से आ रहे हो तो रिबूट और रिकवरी करने के बाद यहाँ पे सिंपली एस लिख करके फॉर्मेट करके तब आपको रिबूट करना है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना आप यहाँ पे। तो इस तरीके से रोम को आप फ्लश कर पाओगे। कोई डाउट कोई कन्फ्यूजन होगा तो आप जो है कमेंट में पूछ लीजिएगा। बाकी बूट एनिमेशन भी अगर आप देखो तो ऐसे चेंज हुआ है, लेकिन अब यहाँ पे कोई भी आपको प्ले स्टोर के लिए इनेबल करने की जरूरत नहीं है, गूगल सर्विसेज बाय डिफॉल्ट आपका इनेबल रहेगा। एंड गेम टर्बो यहाँ पे लेटेस्ट कुछ इस तरीके का मिलता है, वॉइस चेंजर वर्किंग है। और इसके ग्राफिक में जाते हो तो यहाँ पे भी आपको नाइन्टी एफ तक का मिल जाएगा। अल्ट्रा एच डी बिल्कुल सपोर्टेड अनलॉक रहता है जैसे कि इसमें डिफॉल्ट में, बट स्मूथ पे नाइन्टी एफ आपको देखने को मिलेगा। और गेमिंग परफॉर्मेंस हालांकि काफ़ी अच्छी है। गेमिंग परफॉर्मेंस को लेकर के मैं ज़्यादा यहाँ पे कुछ ऐसा बोलूँगा नहीं कि गेमिंग आपको उतना अच्छा नहीं लगता, बट गेमिंग यहाँ पे अच्छी रहने वाली है। हाँ, बैटरी में ज़रूर मैं देखा हूँ कि बैटरी बैकअप यहाँ पे उतनी अच्छी नहीं है जितनी होनी चाहिए, या फिर आप इसके अंदर कर्नल चेंज करो तो इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, बट यहाँ पे परफॉर्मेंस अच्छी देखने को मिल जा रही है। बैटरी बैकअप के मामले में जैसे कि बताया थोड़ा ठीक ठाक सही रहने वाला, ज़्यादा तगड़ा यहाँ पे नहीं है। लेकिन एनिमेशन वो आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे हैं जो कि अगर पहले के बिल्ड्स देखेंगे तो पहले में काफ़ी कुछ जो है अलग स्टाइल में थोड़ा मिला करता था, कंट्रोल सेंटर हो या वॉल्यूम पैनल हो, लेकिन अभी यहाँ पे नॉर्मल देखने को यहाँ पे स्टाइल में मिल जा रहा है। बट यहाँ पे काफ़ी कुछ चीज़ें ऐड भी की गई हैं जो कि अभी नियर बाई शहर पहले नहीं मिलता था, अब इसके अंदर आपको मिल जाता है। तो कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे जो है पहले नहीं हुआ करती तो अभी आपको देखने को मिल भी रही हैं, कुछ चीज़ें फिक्स भी हैं। फिलहाल यहाँ पे अच्छा रोम रहने वाला है और यही सारी चीज़ें थी। कोई कन्फ्यूजन अगर तो कमेंट में ज़रूर पूछ लीजिएगा इंस्टॉलेशन को लेकर के खासकर। तो यही था आज की इस वीडियो में, और वीडियो अच्छी लगी हो आपको तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching.